Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज हम बनाएंगे यहाँ पर चावल का बहुत ज़्यादा टेस्टी सा नाश्ता, एकदम फटाफट से बनने वाला बहुत ही हल्का फुल्का सा ये चावल का नाश्ता, जिसे आप किसी भी समय बनाकर एंजॉय कर सकते हैं। और इतना टेस्टी लगता है ना कि हम दोनों यहाँ बैठ कर खा रहे थे, मैं और मेरी बेटी, मतलब पेट भर गया, लेकिन मन अभी भी लग रहा था कि और खा लें, इतना टेस्टी लग रहा था ना खाने में। और इसे आप बच्चों के टिफ़िन में भी बना के दे सकते हैं। अक्सर मैं अपनी बेटी के टिफ़िन में इसे बना कर देती हूँ, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है खाने में और झटपट से बन जाता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने ली यहाँ पर राइस वर्मीसेली, यहाँ पर चावल की सेवइयाँ लेंगे। यहाँ पर लिए मैंने चावल की सेवइयाँ। नॉर्मली हम आटे की मैदे की सेवइयाँ तो बनाकर खाते हैं, लेकिन आज हम चावल की सेवइयों का नाश्ता बनाएंगे। तो इसे सबसे पहले हमें उबालना होगा पानी में, जैसे हम नूडल्स उबालते हैं ना उसी तरीके से। तो एक भगोने में पानी लेना है, पानी की क्वांटिटी थोड़ा ज़्यादा लीजिएगा, इसमें तेल वगैरह कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ पानी को आपको अच्छे से खौला लेना है। फिर इसमें अपनी ये वर्मीसेली पैकेट से निकाल के डाल देंगे। ये फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा मतलब हार्ड होती हैं, आप इनको ऐसे तोड़ना चाहेंगे नॉर्मली तो टूटेंगी नहीं, सब एक साथ ये चिपकी रहती है ना, तो आपको निकाल के सीधे इसमें पानी में डाल देना है। तो मैंने दोनों हाथों से पकड़ के उठाया था इसको और ऐसे ही बस पानी में इसको थोड़ा सा घुमा के इस तरीके से डाल दिया। जब गर्म पानी में जाएंगी ना तो ये अपने आप ही सॉफ्ट हो जाएंगी। बस दो से तीन मिनट में बहुत अच्छे से पक जाती हैं। तो इसे आपको हाई फ्लेम में ही उबालना है इस तरीके से। ये देखिए, फिर इसको चेक कर लेंगे हम हाथ से कट करके कि ये पक गई हैं कि नहीं पक गई। तो यहाँ पर बस मुझे लग रहा था कि उबल चुकी हैं ये, तो मैं करछी से ऊपर उठा रही थी ना तो बहुत ज़्यादा स्लिप कर रही थी, मतलब मज़ा आ रहा था इनको बनाने में, बहुत ही अच्छा लग रहा था, बहुत टेस्टी भी बनती हैं खाने में ना। मेरी बेटी का बहुत मन था इसलिए आज मैंने इसे फिर से बनाया, सोचा आप लोगों के साथ भी शेयर करूं। तो इस तरीके की रेसिपी आप बच्चों के टिफ़िन में भी बना के दे सकते हैं। और इसको इस तरीके से चेक कर लेंगे कि ये पक गई है कि नहीं। तो ये चावल है वो अच्छे से पक चुका है। तो बस अब इसको हम छान लेंगे। छान के इसका पानी हमें हटाना है। तो मैंने छन्नी रख के इसको छान लिया था। इसको ठंडा होने देंगे जब तक इसके लिए कुछ चॉपिंग कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर ली हैं कुछ सब्जियाँ, इसको सब्जियाँ डाल के फ्राई करेंगे। बहुत टेस्टी लगती है खाने में, मतलब चावल जैसा ही टेस्ट आता है इसमें, ऐसा लगता है जैसे हम फ्राइड राइस खा रहे हैं। तो यहाँ पर लिए मैंने थोड़ी सी गाजर, दो टमाटर, एक प्याज, दो हरी मिर्च, अदरक, शिमला मिर्च, नींबू लिया है तो आधा नींबू यूज़ करेंगे। आपको ज़्यादा खट्टा पसंद है तो आप पूरा यूज़ कर सकते हैं। थोड़े से कढ़ी पत्ते लिए हैं, साथ ही लिए यहाँ पर धनिया पत्ती। तो मिर्च को बिल्कुल बारीक बारीक कट कर लेंगे, इसमें लाल मिर्च यूज़ नहीं करेंगे, मैंने हरी मिर्च डाली है बहुत अच्छे टेस्ट के लिए। साथ ही गाजर को आप कद्दूकस भी कर सकते हैं, मैंने यहाँ बारीक कट करके डाला है। और बस सारी चीज़ों को अच्छे से मैंने चॉप कर लिया है। थोड़ी सी अदरक लेंगे, उसको भी कद्दूकस कर लेंगे। तो फ्रेंड्स ये देखिए सारी चीज़ें अच्छे से चॉप हो गई हैं। अब हमें एक पैन लेना है।
पैन को अच्छे से गर्म कर लेंगे, इस पर डालेंगे थोड़ा सा ऑयल। तो मैंने यहाँ two table spoon refined oil लिया। आप चाहे तो इसे सरसों के तेल में भी बना सकते हैं, बहुत ही टेस्टी बनेगी उसमें भी। तेल गर्म होने पे इसमें डालेंगे हाफ़ टी स्पून अपना राई, छोटी वाली सरसों और साथ ही हाफ़ टी स्पून जीरा डाल देंगे। और जैसे दोनों चीज़ें पक जाएँगी ना तो उसमें डाल देंगे अपने कढ़ी पत्ते। कढ़ी पत्ता ऑप्शनल है, आप चाहे तो इसको स्किप भी कर सकते हैं। फिर डालेंगे यहाँ पर बारीक कटे हुए प्याज, हरी मिर्च और कद्दूकस किया हुआ अदरक। अदरक डालने से टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। आपको यहाँ लहसुन डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं, क्योंकि लहसुन से टेस्ट कुछ अलग हो जाएगा। तो इस तरीके से ट्राई करिएगा। प्याज को थोड़ा सा पकाएँगे, जब कलर चेंज हो जाएगा फिर ऐड करूँगी इसमें अपने टमाटर और बारीक कटी हुई गाजर या कद्दूकस करके आप भी रख सकते हो। और साथ ही यहाँ पे शिमला मिर्च और यहाँ पर आप पत्ता गोभी भी डाल सकते हो, जैसे हम चाउमीन में डालते हैं ना उसी तरीके से। तो पत्ता गोभी को भी बारीक कट कर लीजिएगा, अच्छे से धो के उसका पानी निकाल दीजिएगा, फिर डालिएगा। अब इन चीज़ों को आपको अच्छे से पकाना है, जब तक कि आपकी गाजर अच्छे से पक ना जाए तब तक इनको कुक होने दीजिए। तो यहाँ पे मैं इसका ढक्कन लगा दूँगी और दो मिनट तक इसको मीडियम टू लो फ्लेम में पकने दूँगी। अब यहाँ पर चेक करेंगे अपनी हम ढक्कन को हटा के कि गाजर हमारी पक गई है कि नहीं, क्योंकि प्याज टमाटर तो अच्छे से पक जाते हैं लेकिन गाजर, और यहाँ पर ना फ्रेंड्स आप स्वीट कॉर्न भी यूज़ कर सकते हैं बच्चों के लिए, या फिर पनीर तो अच्छा लग भी सकता है, नहीं भी लग सकता है, तो आप चाहे तो डाल सकते हैं, नहीं तो ऑप्शनल है पनीर डालना। बाकी स्वीट कॉर्न हो गया आपका, पत्ता गोभी हो गया, सब डाल दीजिए। फिर डालेंगे नमक स्वादानुसार और साथ ही यहाँ पर हल्दी पाउडर डाल लूँगी हाफ़ टी स्पून कलर के लिए। बस सारे मसालों को अच्छे से मिला के, और इसमें कोई भी मसाले हमें ऐड नहीं कर सकते फ्रेंड्स। बस एक चीज़ और, आपके पास मैगी मसाला होना तो आप उसको ज़रूर डाल लीजिएगा, उससे थोड़ा चटपटा टेस्ट आपको देना है तो, नहीं तो ये ऐसे भी बहुत अच्छी लगती हैं, बिल्कुल ऐसे लगते हैं जैसे हमने फ्राइड राइस बनाया, बहुत टेस्टी लगते हैं खाने में। फिर यहाँ पे डालेंगे अपनी वर्मीसेली, जिनका पानी भी अच्छे से निकल चुका है, एकदम ठंडी हो चुकी थी। इनको डाल के आपको अच्छे से मिक्स करना है। बस लीजिए फ्रेंड्स, बन गई हमारी राइस वर्मीसेली, एकदम टेस्टी सा नाश्ता। बच्चों के टिफ़िन के लिए भी आप फटाफट पंद्रह मिनट में इसे बनाकर तैयार कर सकते हैं। अब यहाँ पे डालूँगी हरा धनिया बारीक कटा हुआ और साथ ही यहाँ पर आधा कटा हुआ नींबू का रस। बहुत अच्छा टेस्ट आएगा, हल्का सा खट्टा हो जाएगा ना बस। तो इस तरीके से झटपट से आप बनाकर इसको तैयार कर लीजिए और चाय के साथ भी आप इसको बना सकते हैं, या फिर हल्की फुल्की भूख में भी अचानक से कोई गेस्ट आ जाए या फिर बच्चे आ जाए ना, तो हमें लगता है कुछ ऐसा बच्चों के लिए क्या बनाएं, तो मैगी वगैरह से बेस्ट है कि आप इस तरीके की चीज़ें उन्हें बनाकर खिलाएं। हेल्दी भी होती है, टेस्टी भी होती है, खाने में बहुत अच्छी लगती है। तो यहाँ पर हमारी वर्मीसेली बनकर हो गई है तैयार। रोज़ रोज़ हमें यही लगता है ना कि आज बच्चों के टिफ़िन में क्या बना के दें। बच्चे भी रोज़ रोज़ सब्जी पराठे, पूड़ी पराठे खाना पसंद नहीं करते, रोज़ रोज़ ऑयली भी देना अच्छा नहीं लगता है उनकी हेल्थ के लिए। और फिर आप इस तरीके का कुछ नाश्ता बनाकर दे सकते हैं। चावल तो सभी बनाते हैं, लेकिन आप वर्मीसेली बना के देंगे ना चावल की तो बहुत टेस्टी लगने वाली है। मतलब आपके बच्चे भी पसंद करेंगे, उन्हें लगेगा ही नहीं कि आपने वर्मीसेली बनाई है। मतलब खाने में ऐसा लगता है जैसे आप फ्राइड राइस बच्चों को दे रहे हैं, मतलब बच्चों को भी बहुत अच्छे लगेंगे। अब इसको फ्रेंड्स हम सर्व करेंगे, तो बस फटाफट से इनको सर्व कर लेते हैं। इतनी बढ़िया है, बिल्कुल एक एक एकदम खिली खिली बनकर तैयार होती है ये।
तो इसे सर्व कर देंगे। और यहाँ पर ना एक बात का हमें ध्यान रखना है कि इनको हमें ज़्यादा नहीं पकाना है, हाई फ्लेम में ही पकाना है। जब आप इसको उबालेंगे ना पानी में तो हाई फ्लेम में ही उबालिएगा, मीडियम टू लो फ्लेम बिल्कुल मत करिएगा, नहीं तो एकदम से गल भी सकती है ये। वैसे तो गलती नहीं है बट फिर भी आप ध्यान रखिएगा, आपको बस तीन से चार मिनट ही इसको पकाना है, वो भी हाई फ्लेम में पकाना है बस। तो बस फटाफट से फ्रेंड्स ये देखिए हमारी बनकर वर्मिसिली तैयार हो गई। बहुत ही अच्छी टिफ़िन की रेसिपी बच्चों के लिए तैयार हो गई है, झटपट से आप बना सकते हो। तो मेरी वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना, आज का नाश्ता कैसा लगा ये भी बताना, और आप मेरी वीडियो को कहाँ से देख रहे हैं वो भी कमेंट कर दीजिएगा। साथ ही मेरे चैनल में नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि आने वाली नोटिफिकेशन की वीडियो आप लोगों को मिलती रहे और आप मेरी वीडियो को एंजॉय करते रहे। आई होप आप लोगों को वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। तो यहाँ पर हम सभी लोग बैठ के फिर खा रहे थे, इतनी ज़्यादा टेस्टी थी ना, मेरी बेटी कह रही थी वाह मम्मा बहुत ज़्यादा अच्छी बनी है, मेरे टिफ़िन में कल फिर से मुझे बना के देना। मतलब उसे तो आप हफ्ते के पूरे छः दिन भी बना के देंगे तो भी वो एंजॉय करेगी। आई होप आपके बच्चों को भी बहुत पसंद आएगा ये नाश्ता। मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए गुड बाय, थैंक यू.